सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, DHYEYA TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक पुराणिक और आप देख रहे हैं हमारा साप्ताहिक कार्यक्रम ARTHIK MUDDEY। कच्चे तेल ने भारतीय अर्थव्यवस्था ही नहीं समूची दुनिया की अर्थव्यवस्था के लिए सवाल खड़े कर दिए हैं। सऊदी अरब के तेल संयंत्रों पर हाल के हमले के बाद सवाल सिर्फ यह नहीं रह गया कि ये हमला किसने किया था, सवाल दरअसल ये है कि क्या इन हमलों की पुनरावृत्ति रोकी जा सकती है। इस सवाल का जवाब देने की स्थिति में कोई नहीं है। सऊदी संयंत्रों पर हमले के फौरन बाद भारत में इस्तेमाल होने वाले ब्रेंट कच्चे तेल के भाव बीस प्रतिशत बढ़ गए। भावों में एक डॉलर उछाल का मतलब भारतीय अर्थव्यवस्था पर करीब ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ, यानी दस डॉलर भाव बढ़ते हैं तो मोटे तौर पर भारत में जीएसटी संग्रह की एक महीने की समूची रकम से ज़्यादा भी रकम स्वाहा हो सकती है। कच्चे तेल से जुड़े तमाम आयामों पर बात करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान मौजूद हैं। पिनाक रंजन चक्रवर्ती जी, आप पूर्व राजनयिक हैं और ग्लोबल अर्थव्यवस्था पर पैनी नज़र बनाए रखते हैं। दूसरे शिशिर सिन्हा जी, आप हिंदू बिजनेस लाइन में वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार हैं। चर्चा से पहले देख लेते हैं एक रिपोर्ट।
बीते 14 सितंबर को सऊदी अरब की सरकारी तेल कंपनी अरामको के दो बड़े ठिकानों अबकीक और खुरैस पर भयानक ड्रोन हमले हुए, जिसके चलते अस्थायी तौर पर इन दोनों जगहों पर तेल उत्पादन प्रभावित हुआ है। सऊदी अरब ने इस हमले का आरोप Iran पर लगाया है। इसके अलावा अमेरिका का भी मानना है कि हमला Iran द्वारा करवाया गया है। हालांकि Iran ने अपने ऊपर लगे इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। वहीं से अलग इस हमले की आधिकारिक जिम्मेदारी यमन के हूती विद्रोहियों ने ली है। गौरतलब है कि यमन के हूती विद्रोहियों को Iran का समर्थन हासिल है। सऊदी अरामको सऊदी अरब की राष्ट्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस कंपनी है। यह राजस्व के मामले में दुनिया की कच्चे तेल की सबसे बड़ी कंपनी है। हाल में अरामको इसलिए भी चर्चा में रही थी कि इसका भारतीय कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज के साथ गठजोड़ हो रहा है। जानकारों का कहना है कि इस हमले के आर्थिक और भू राजनीतिक दोनों प्रभाव हो सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तेल बाजार में कुल कच्चे तेल की सौ फीसदी आपूर्ति सऊदी अरब द्वारा की जाती है। ऐसे में अगर उत्पादन कम हुआ तो बाजारों में तेल की कीमतें बढ़ सकती हैं। मौजूदा वक्त में हमले की वजह से सऊदी अरब द्वारा तेल उत्पादन में पाँच दशमलव सात मिलियन बैरल प्रतिदिन की कटौती हो गई है, जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की आपूर्ति में पाँच फीसदी की कमी आ गई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की आपूर्ति में कमी का असर भारत पर भी पड़ सकता है, जिसमें तेल की आपूर्ति बाधित होना, रुपए का कमजोर होना, आयात महंगा होना और घरेलू महंगाई बढ़ना शामिल है। इसको लेकर सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो ये कि शेयर बाजार में निवेशकों की धारणा कमजोर होने का व्यापक असर दिख सकता है।
तेल के मामले में किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए भारत सरकार द्वारा कुछ मात्रा में अतिरिक्त तेल भंडार करके रखा जाता है। भंडारण का यह काम Indian strategic petroleum reserve limited द्वारा किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की सलाह के मुताबिक हर देश को कम से कम इतना तेल भंडार रखना चाहिए कि उसकी 90 दिन की ऊर्जा जरूरतें पूरी हो सकें। लेकिन भारत अभी इस मानक से काफी पीछे है। भारत के पास मुश्किल से 10 दिनों की जरूरत भर का इंतजाम है। जानकारों का मानना है कि सरकार को अपनी अतिरिक्त ऊर्जा भंडारण की मात्रा को वाजिब स्तर तक बरकरार रखना चाहिए ताकि किसी भी आपात स्थिति से निपटा जा सके। इसके अलावा भारत को अपने तेल आयात के स्रोतों के अन्य विकल्पों की तलाश करनी चाहिए और इसके लिए रूस और वेनेजुएला जैसे देश सही विकल्प साबित हो सकते हैं। यानी मध्य पूर्व जैसे संवेदनशील क्षेत्र से निकलकर हमें पूर्वी क्षेत्रों की तरफ ध्यान देना चाहिए। इन सब में महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत को अपनी ऊर्जा जरूरतों के लिए तेल पर निर्भरता कम करनी चाहिए और इसे नवीकरणीय ऊर्जा जैसे कि सौर और शेल गैस के उत्पादन पर ध्यान लगाना चाहिए।
सर, 10 ड्रोन सऊदी अरब पर हमला करके दुनिया की 5% Oil सप्लाई को डिस्टर्ब कर सकते हैं। थोड़ा सा हमें बहुत आसान भाषा में समझाइए कि ये मसला है क्या, हूदी लोग कौन हैं, यमन का इसमें क्या रोल है, और हालांकि यूएस और सऊदी अरब दोनों का आरोप है कि Iran ने करवाया है। आपके हिसाब से पूरा परिदृश्य क्या है?
देखिए, यमन में जो आप कहें सिविल वॉर कहें, जो भी कहें, हूती जो कम्युनिटी है वो अभी हावी है। वो रेबल्स कह लीजिए उनको, जो उनकी जो गवर्नमेंट थी उसको उन्होंने हटाया, उन्होंने कैप्चर कर लिया। और उन वो जो पुरानी जो गवर्नमेंट थी, आ, उनका नाम तो शायद हादी था, वो सऊदी सपोर्टेड गवर्नमेंट थी। तो सऊदीज़ को नाराज़गी हुई, सऊदी ने कहा कि ये हमारा दबदबा यमन पे रहेगा। तो पहले तो उन्होंने, मैं सऊदी अरेबिया में रह चुका हूँ, काम कर चुका हूँ, तो वहाँ पे एक मिलियन से ज़्यादा यमनी काम करते थे कई डिफरेंट एरियाज़ में। तो पहले तो उन्होंने यमनियों को निकाल दिया, फिर उन्होंने उस पर हमला किया कि उसको हम सबक सिखाएंगे हूतियों को, पर बात बनी नहीं क्योंकि वहाँ पे हूतियों को अब Iran का सपोर्ट मिल गया। हूती जो है, अब मैं कहूँगा हूती जो न तो शिया है न सुन्नी है, वो कुछ बीच के हैं हूती लोग, वो कुछ जो उनकी जो मतलब रिलीजियस जो परसुएशन है, पर Iran के साथ उनकी बन गई क्योंकि उन्होंने, Iran ने देखा ये सदर्न फ्लैंक से मैं सऊदी अरेबिया को कुछ सबक सिखा सिखा सकता हूँ। आपको पता है सऊदी और Iran में जो कश्मकश है या जो रीजनल राइवलरी है वो चल रहा है। तो ये एक पिक्चर है। उधर अमेरिका सऊदी अरेबिया का एलाई है, उनको सपोर्ट करता रहा है, वेपन्स देता रहा है, पर यमन में सऊदी अरेबिया की अंधाधुंध बॉम्बिंग से काफ़ी ह्यूमन राइट्स इश्यूज पैदा हुए हैं। स्कूल बच्चे मर गए हैं, हॉस्पिटल तबाह हो गए हैं, बहुत सारी मतलब डिस्ट्रक्शन हुआ है।
तो ये एक माहौल में, और उधर Iran के ऊपर सैंक्शंस लग गए, Iran को बोला गया कि आप तेल एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, तो Iran के तेल एक्सपोर्ट डाउन होकर टेन परसेंट तक आ गए। हमने भी बंद कर दिया, इंडिया ने भी बंद कर दिया, क्योंकि हमको अमेरिका से ज़्यादा मतलब हमको लेना देना उनसे ज़्यादा है, वो हम रिलेशनशिप को हम स्पॉइल नहीं करना। चाबहार बचा रहा इस सैंक्शन से, तो अब चाबहार भी अब ढीला पड़ रहा है, क्योंकि अब हम भी सोच रहे होंगे हमारे पॉलिसी मेकर्स कि भाई कितना आगे जा सकते हैं चाबहार को लेके। तो ये एक माहौल जो है, तो Iran देख रहा है, अब Iran भी Oil पे, Oil एक्सपोर्ट पे डिपेंडेंट है, तो Iran की हालत ख़राब है, खस्ता हालत है वहाँ इकोनॉमी की, रियाल पता नहीं कहाँ चला गया है उनका जो करेंसी है। तो इस माहौल में Iran ने देखा कि अब सऊदीज़ को सबक सिखाना, सो, सोच रहे थे कि उनको कैसे सबक सिखाया जाए, उधर हूतियों को साउथ से उनको हेल्प कर रहे हैं। मेरे विचार में, अब ये मेरे पास प्रूफ नहीं है, पर मेरे विचार में मुझे लगता है, क्योंकि अमेरिकन्स कह रहे हैं कि वो नॉर्थ से आया अटैक, अब नॉर्थ में तो यमन है नहीं, यमन तो साउथ में है, तो मुझे लगता है शायद हूतियों को ट्रेन करके, हूती के कुछ लोगों को ट्रेन करके Iran ने किसी जहाज से, शायद अपने लैंड से नहीं, किसी जहाज वगैरह से उनको, वो जो पर्शियन गल्फ है वहाँ पे कहीं अपने किना मतलब शोर से दूर, वहाँ से ट्रेन करके शायद वो करवाया है। मुझे ये अनुमान, मेरा अनुमान ये है।
मोटे तौर पे Iran और हूती ये दोनों मिलके सऊदी अरब के खिलाफ एक मोटे तौर पे एक
बिल्कुल बिल्कुल हाँ। इधर हूतियों ने क्लेम जरूर किया है कि ये हमने मारा है। अब वो क्लेम मैं जिस तरह से बोल रहा हूँ कि शायद वो जायज़ हो सकता है, पर ये साउथ से नहीं आया, ओवरलैंड नहीं आया, क्योंकि वो बहुत दूर है।
टेक्निकल या नॉन टेक्निकल, Iran या हूती दोनों मिलके ही कुछ इन्होंने गुलगपाड़ा किया है। शिशिर जी, एक बड़ा इकॉनमी के लिए बहुत भारी टेंशन वाला मसला कि तेल ब्रेंट के भाव 20 परसेंट ऊपर चले गए, 71 बैरल तक चले गए और फिर गिर के वो 65 पे आ गए। बीच में तो आशंका ये थी कि Petrol में पाँच रुपये प्रति लीटर तक बढ़ोतरी हो सकती है। तो इंडिया में महंगाई दर पे क्या असर आपको दिखाई पड़ता है इसका?
सबसे पहले मैं अगर ये जो आज का दिन है, जहाँ जिस दिन हम लोग बातचीत कर रहे हैं, सोमवार का दिन है, आज Petrol और डीजल के भाव काफ़ी ऊंचे हो गए हैं। Petrol का भाव नवंबर 2018 के बाद सबसे ऊंचे स्तर पर है और लगभग चौहत्तर रुपया उनतीस, चौहत्तर रुपये तीस पैसे के लगभग में है। डीजल भी महंगा हो चुका है कई महीनों के। ये एक हमारी सबसे बड़ी चुनौती है। इस समय में हम क्या कह रहे हैं कि हमारा जो खुदरा महंगाई दर है वो कंट्रोल में है, और चूंकि नीति जो निर, निर, निर्माता हैं वो खुदरा महंगाई दर को देखते हैं, तो चलिए खुदरा महंगाई दर चार प्रतिशत के नीचे है तो हमारे लिए खुशी की खबर है। लेकिन हम कहाँ पे हैं? तीन दशमलव दो पाँच पे हैं, यानी कि पिछहत्तर बेसिस पॉइंट हम दूर हैं उस मीडियन रेंज तक पहुंचने के लिए जो रिजर्व बैंक के लिए खतरे की घंटी बजाता है।
और चार प्रतिशत के बाद आपके वो तमाम एक्शन जिसको कहते हैं ट्रिगर होने शुरू होते हैं कि अब महंगाई दर कहीं बढ़ेगी तो नहीं। अब सवाल ये उठता है कि इसका बढ़ना हमारे लिए कितना नुकसान पहुंचा सकता है। आप दूसरे महंगाई दर पे जाइए जिसको हम लोग थोक महंगाई दर या हम लोग जिसको फैक्ट्री इन्फ्लेशन रेट कहते हैं, प्रोड्यूसर्स इन्फ्लेशन रेट या डब्ल्यूपीआई जिसको कहते हैं, वो बढ़ने की आशंका ज़्यादा है और वो बढ़ेगा, वो कहीं ना कहीं असर आपके खुदरा महंगाई दर पर भी डालेगा।
Wholesale price index WPI
क्योंकि at the end of day मान लीजिए कि जो साग सब्जी कहीं पे भी पहुंचता है, उसे जो ट्रक ले जा रहा है उसका जो डीजल है वो ज़्यादा देना पड़ेगा भाव, तो वो साग सब्जी में ट्रांसलेट होगा। ये तो एक नॉर्मल सी गणित है। अब इसका असर अगर थोक महंगाई दर बढ़ा तो वो प्रोड्यूसर्स के लिए भी थोड़ा नुकसानदायक है, अगर रिटेल इन्फ्लेशन बढ़ता है तो आम आदमी के लिए नुकसान है।
आखिरी मसला है,
और तीसरा जो सबसे बड़ा नुकसान है कि रिजर्व बैंक जो अभी तक उसने घटाने का सिलसिला बनाए रखा था, वो चार प्रतिशत के ऊपर जाते ही वो थोड़ा कॉशस हो जाएगा और वहाँ पर जो अर्थव्यवस्था के विकास की ज़रूरत है, अभी हम लोग कह रहे हैं कि पहली तिमाही में पाँच प्रतिशत की विकास दर हुई, दूसरी तिमाही में भी कोई बहुत अच्छी स्थिति नज़र नहीं आ रही है, तीसरी चौथी तिमाही से स्थिति बेहतर होगी।
रुक जाएगा जी जी जी,
और यहाँ पर एक अनुमान जताया जा रहा था कि अक्टूबर में जब मौद्रिक नीति समिति की बैठक होगी तो एक और कटौती आ सकती है।
कटौती हो जाएगी खपत,
लेकिन ये चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं आशंकित कर रही है,
मतलब वो कहने का आशय है कि वो कटौती रुक सकती है या स्थिर हो सकती है।
स्थिर हो सकती है।
हाँ, स्थिर हो सकती है जी,
और इसके बाद अगर ये सिलसिला बना रहा, देखिए आज हम क्रूड के प्राइस पैंसठ पे हैं और आपको ये भी समझना चाहिए कि हम केवल एक क्रूड नहीं लेते, हमारा इंडियन बास्केट ऑफ क्रूड है, उसमें आपका मिडिल ईस्ट का भी है, आपका टेक्सास का भी है जो यूएस का हम लोग कहते हैं, कुछ हम दूसरे भाव को भी लेते हैं, तो कॉम्बिनेशन है। और दूसरा आप देखिए कि इस साल के पहले चार महीने में अमेरिका से जो इंपोर्ट है वो लगभग 213 परसेंट बढ़ गया है। अमेरिका का तेल महंगा है अगर मैं खाड़ी के देशों की बात करूं, क्योंकि उसके लॉजिस्टिक कॉस्ट काफ़ी हाई होते हैं। तो ये कुछ ऐसी चुनौतियां हैं जो हमारे सामने एक परेशानी कर रही है। और जैसा आपने शुरुआत में कहा था कि एक डॉलर बढ़ता है तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ यानी लगभग 1.6 बिलियन डॉलर हमारा इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ जाता है, इंपोर्ट जो पे आउट है वो बढ़ जाता है।
बोझ बोझ बढ़ जाता है, बोझ बढ़ जाता है।
तो इन सब चुनौतियों के बीच में आप मत भूलिए कि सरकार के खजाने की हालत अच्छी नहीं है।
इस पर आगे विस्तार से बात करते हैं सर। इसमें एक मसला और आता है कि चलिए इस हमले में नुकसान बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, लेकिन हम कहावत हिंदी में बोलते हैं कि मौत ने घर देख लिया कि वो दोबारा भी आएगी। तो ये जो क्या इसे न्यू नॉर्मल मान लें कि अब हमेशा सऊदी अरब को तैयार रहना पड़ेगा कि किसी सी शोर से या किसी इससे एक अटैक कर दे, तो ये क्या नई सामान्य स्थितियों की ओर इशारा करता है?
देखिए, जहाँ पे अटैक हुआ है, अबकैक और खुरैस दोनों बड़े काफ़ी डिफेंडेड टेरिटरीज हैं, वो डिफेंडेड इंस्टॉलेशंस हैं, ऐसी बात नहीं है। American Patriot anti missile system वगैरह सब कुछ वहाँ तैनात है। इसीलिए रशिया ने तो हास्य कर बोला है कि क्या है आपकी डिफेंसिव पेट्रियट, रोक नहीं पाए आप, ये उनका बयान आया है। क्योंकि अब रशिया मज़े देख रहा है वो वहाँ बैठ के कि भाई क्या करिए आप, संभालिए इनको।
मुझे ले रहा है
अब देखिए, अब ये लोग कह रहे हैं कि you know it's act of war और ये सब बातें हो रही हैं, क्योंकि वहाँ पे युद्ध छेड़ना कोई छोटी मोटी बात नहीं है, क्योंकि वहाँ पे Iran ऐसी छोटा मोटा मुल्क नहीं है। Iran के पास हथियार हैं, Iran के पास अस्सी मिलियन से ज़्यादा लोग हैं और Iran ने काफ़ी मतलब बैटल रेडीनेस मतलब उनमें है, बैटल हार्डन ट्रुप्स हैं। इराक के साथ उन्होंने बहुत साल वो किया है और Iran का इन्फ्लुएंस है शिया, जो वहाँ पे जो शिया बेल्ट है उसमें। और ये मत भूलिए कि ईस्टर्न प्रोविंस जो जहाँ दम्माम है, उनका जो Oil कैपिटल है सऊदी का, वो शिया डोमिनेटेड प्रोविंस है।
वो एक अलग मसला है।
हाँ, वो एक अलग मसला है। तो ये सारी चीज़ें जो है, it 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 is a very difficult situation.
मतलब ये कि टेंशन है और बढ़ा बढ़ भी सकता है।
तो टेंशन जो बढ़ रहे हैं, पर इसमें ऐसा है कि मुझे लग रहा है इनके बयान जो आ रहे हैं कि वो थोड़ा सा इसको ठंडा करने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई नहीं चाहता Oil मार्केट एकदम ब्लो अप हो जाए पूरी। वैसे ही इकोनॉमी थोड़ी सी डाउन है ग्लोबल, अब Oil मार्केट डिस्टर्ब हो जाए तो और भी नीचे चला जाए।
सर ने कहा कि डिस्टर्बेंस कोई नहीं चाहता, लेकिन आशंकाएं बनी हुई हैं। वित्तीय एजेंसी नोमुरा के रिसर्च चीफ रॉब सुब्बारामन ने आशंका जताई है कच्चे तेल के भाव सौ डॉलर प्रति बैरल के पार जा सकते हैं डिस्टर्बेंसेस हुए तो।
हुए थे एक बार।
और टेंशन इसमें यह है कि इससे करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ सकता है। जैसे हम मान के चलें उन्नीस बीस में हम उम्मीद करें कि 2.3 परसेंट होगा जीडीपी का, उनका कहना यह है कि 0.5 परसेंट और ऐड कर दीजिए तेल की वजह से तो थ्री परसेंट के आसपास चला जाएगा।
हम्म।
ये आशंकाएं डराने वाली हैं, आपको कितनी ठोस लगती हैं शिशिर जी?
देखिए, अभी फौरी तौर पे जो बयान आए हैं और कल ही का मैं जो बयान देख रहा था, कल परसों का जो सऊदी अरब का बयान है और जिस तरीके से उन्होंने प्रोडक्शन नॉर्मलाइज करने की कोशिश की है, वो कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार को एक संकेत दे रहा है कि घबराने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। देखिए, घबराना तो पड़ेगा ही, घबराने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है और उसका असर भी देखने को मिला कि हमने थोड़ा सा प्राइसेस को नीचे आते हुए देखा। हालांकि आज थोड़ा सा मैंने देखा, जो आज का सोमवार का दिन है, थोड़ा सा ब्रेंट क्रूड जो है वो थोड़ा सा ऊंचा चल रहा था और सुबह से भी उसमें तेज़ी, हाँ, उसमें थोड़ी तेज़ी बनी हुई थी।
65 के आसपास था जी।
आ, ये एक एक जिसको कहें कि एक मोमेंट्री है, इसको आप देख सकते हैं। लेकिन मैं सौ डॉलर वाली बात से मैं थोड़ी सी सहमति नहीं रखता हूँ।
जी।
ये एक अतिशयोक्ति है, ये एग्जैगरेशन है। अब जैसे कहते हैं ना, डर तो है, लेकिन कितना डर है। अब आप उस डर को स्ट्रेच कर देंगे एक्सट्रीम पॉइंट पे, आप कहेंगे सौ क्या मैं एक सौ चालीस कह दूँ, हम
हम्म
अच्छा, वो तो फिर
लोग एक सौ चालीस पे भी जा चुके हैं।
जा चुके हैं
तो 140 अगर मैं कह दूं तो मुझे कोई खारिज नहीं कर सकता, क्योंकि जो आशंका है उन, हाँ, ये हो चुका है, जिसको कहते हैं ना इंपेरिकल एविडेंस है कि नहीं,
हो चुका है, हो चुकी है, हो चुकी है,
एम्पेरिकल।
और वो एविडेंस है। तो मैं 140 कह दूं तो आप मानेंगे, आपका अगला सवाल ये होगा कि 140 जाएगा तब क्या हालत होगी।
तो क्या होगा?
तो हमें डरना चाहिए, हमें उसकी तैयारी करनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और एक पॉइंट जो आपने रेज किया था स्ट्रैटेजिक रिजर्व का, आपको एक चीज़ मैं बताऊं कि लगभग पैंसठ दिन का जो है वो हमारे रिफाइनर्स रखते हैं।
जी जी,
हाँ, और अगर मैं उसको स्ट्रैटेजिक रिजर्व से जोड़ दूँ तो सत्तासी दिन हो जाता है। तो अगर ग्लोबल जो नॉर्म है नब्बे दिन का होना चाहिए आइडियली, नब्बे के आसपास में है।
उसके आस, उसके आसपास है।
लेकिन ये क्या है ना कि ये थोड़े समय के लिए, आप ऐसा नहीं ना कि घर में जो रखा हुआ है वो पूरा निकाल देंगे तो फिर आप तो और परेशानी में आ जाएंगे और आपके पास सोर्स है नहीं। भाई तिरासी परसेंट हम इंपोर्ट करते हैं, ऑल्टरनेटिव आपके पास है नहीं, जो आपकी सरकारी कंपनी है उसका प्रोडक्शन कम ही हुआ है, बढ़ा नहीं है, कोई नया बहुत मेजर सोर्स आया नहीं है, तो आपको तो कहीं ना कहीं डर तो होना पड़ेगा, डरना तो पड़ेगा ही।
डरना है, लेकिन आप कह रहे हैं पैनिक में ना आइए। सर पैनिक में हम नहीं आएंगे, लेकिन पैनिक की वजह है क्योंकि हॉर्मुज की खाड़ी में भी हमले हुए थे करीब महीना पहले, है ना? और इसके इम्प्लीकेशन ये भी हैं कि Iran विरोधी अफसर जो यूएस के सिक्योरिटी एडवाइज़र जॉन बोल्टन साहब थे, उनको हटा दिया गया है। तो क्या ऐसे हम पॉजिटिव माने कि शांति की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं, कुछ पहले से बेटर की ओर बढ़ रहे हैं?
जॉन बोल्टन साहब जो थे वो बड़े हार्डलाइन हॉकिश थे। वो तो चाहते थे कि Iran में रजीम चेंज हो और एक ग्लोबल कोalition बने जिसमें Iran पे एक मतलब सैंक्शन का प्रेशर तो है ही है, पर एक मिलिट्री मतलब हमले से या किसी से और भी प्रेशर डाला जाए जिससे वहाँ रजीम चेंज हो। So as we say in English, there is no love lost between that regime and the and the American sort of administration. But maybe Trump जो साहब थे उन्होंने शायद बोल्टन को हटा के, क्योंकि बोल्टन को ज़्यादा ही पुश कर रहे थे इस लाइन को, मेरे ख्याल में बाकी जो एस्टेब्लिशमेंट थी वो शायद इतनी जल्दी उस लाइन पे जाना नहीं चाहती थी, तो इसलिए वो वो कैजुअलिटी हो गए, उनको बोला गया कि भाई अब आप छुट्टी लीजिए, आप जाइए।
तो मुझे संकेत ये मिलता है कि उतना हार्ड लाइनर खुद ट्रंप नहीं होना चाहते जितना बोल्टन चाहते थे। तो बोल्टन का हटाना एक तो पॉजिटिव हम इंडिकेशन
फिर उसका एक इंडिकेशन ट्रंप साहब ने दिया था कि मैं तो रूहानी, प्रेसिडेंट रूहानी से बात करना चाहता हूँ। ये अब वो तो न्यूयॉर्क में जो यूएनजीए का सेशन है, अभी तक शायद पता नहीं वीज़ा मिला या नहीं उनका, वो कुछ वीज़ा पे कुछ खींचातानी चल रही थी, तो वो तो कह रहे थे कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ।
वो नर्म हो रहे हैं। शिशिर जी, सऊदी अरब में भारत के अपने हित तरह तरह से हैं और भारत की बहुत महत्वपूर्ण कंपनी रिलायंस में सऊदी अरब के निवेश की बात चल रही थी, उसी कंपनी के निवेश की बात चल रही थी। इस पूरे मारधाड़ का क्या इम्पैक्ट आपको उस निवेश पर दिखाई पड़ता है?
देखिए, अभी तक जो दोनों कंपनियों की ओर से ऐसे कोई संकेत नहीं मिले कि उसमें देरी हो सकती है। आपको याद होगा अभी कुछ दिन, हाँ अभी एज it is है, एजीएम जो कुछ दिन पहले रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की हुई थी और उसमें मुकेश अंबानी साहब जो चेयरमैन हैं उन्होंने कहा था, एक समय सीमा भी दी थी कि मार्च 2020 तक जो है वो हम पूरा कर लेंगे।
एज it is है,
तो अभी दोनों ही तरफ से कोई ऐसे संकेत नहीं है कि उस डील पे कोई असर पड़ेगा।
इन हमलों का असर है कोई
तो मुझे नहीं लगता है कि उस पर बहुत ज़्यादा हमें सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे जो व्यापारिक मामले होते हैं ये एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट होते हैं। इसमें अगर इस तरह की घटनाएं, आपको कोई बहुत बड़ी घटना होती, अगर आप देखें तो सऊदी अरब की तरफ से जो सप्लाई की बात है वो पूरे ग्लोबल सप्लाई का पाँच परसेंट है, और उनका अगर मैं उनको देखूं जो फाइव पॉइंट थ्री एम एम टी की बात चल रही है, ये ऐसा नहीं है कि उनके पूरे गणित को बिगाड़ करके रखते। उनके पास अपने भी काफ़ी रिजर्व्स होते हैं जिसका वो इस्तेमाल कर रहे हैं और प्लस प्रोडक्शन को रिस्टोर करने की, जैसा कि कहा गया कि सितंबर के आखिरी हफ्ते तक वो चीज़ें काफ़ी नॉर्मलाइज हो जाएंगी।
जी। तो वो डील एज it is हैगा तो बहुत
तो मुझे नहीं लगता है कि अरामको और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के डील पे कोई असर पड़ेगा। और एटलीस्ट अभी की जो मैं सिचुएशन, अब देखिए आगे तनाव होता है और दो चार और ड्रोन गिरा दिए जाएं तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन अभी की जो स्थिति है उसमें कोई बदलाव नहीं लग रहा है।
नहीं, वो तो अलग मसला है, वो आएगा मतलब एज ऑन टुडे। जी जी सर, एक बड़ा इसमें महत्वपूर्ण सवाल उठता है कि इंडिया मतलब विश्व में बहुत बड़ा कस्टमर है कच्चे तेल का, तीसरा बड़ा आयातक है, तो मतलब हमारी कोई हैसियत नहीं, इतने बड़े कस्टमर हैं कि इन सबको बिठा के कुछ बीच बचाव करा दें, मेल मिलाप करा दें। आप अपने अनुभव से बताएं कि क्या हमारी कोई हैसियत है?
देखिए, हैसियत ज़रूर है, पर हम ये करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि वेस्ट एशिया में, मैं आपको एक मतलब फंडामेंटल चीज़ बताऊं, वेस्ट एशिया में हमने ये डिसाइड किया है कि हम पक्षपात नहीं करेंगे, क्योंकि ये एरिया जो है हमारे यहाँ बड़े गहरे मतलब इंटरेस्ट हैं।
ओके सर, ओके
इसीलिए अभी आज तक हम अपनी विदेश नीति में सफल रहे हैं कि हम इसराइल के साथ भी रिलेशन है, सऊदी के साथ भी अच्छे रिलेशन है, यूएई के साथ भी है और Iran के साथ भी है। पर वो जितने भी हैं वो सब एंटी इजरायली हैं, वो तो मालूम है आपको जो अरब का जो एक है।
जी सर, जी
पर वो ऑब्जेक्ट नहीं करते हैं कि आपका इसराइल के साथ अच्छे रिलेशन है। पहले वो करते थे ऑब्जेक्ट, क्योंकि जब हम, मुझे याद है क्योंकि मैं इसराइल गया था तब उन जब हमारी नई डिप्लोमेटिक मिशन वहाँ खोली थी तो अरबों ने ऑब्जेक्ट किया था। पर वो वो स्थिति अब ख़त्म हो चुकी है। वो भी समझते हैं कि इंडिया इसराइल की रिलेशन है वो अपनी जगह पर है और हमारे साथ जो है वो अपनी जगह पर है। अब इसमें अगर हम पक्षपात करें कि सऊदियों के साथ जाके खड़े हो जाएं या Iran के साथ जाके खड़े हो जाएं, तो वो जो कंसेंसस है वो ब्रेक डाउन हो जाएगा।
वो टूट जाएगी,
तो मेरे ख्याल में हमारे पॉलिसी के प्रिज्म से अगर हम देखें उस संदर्भ में, तो मैं कहूँगा कि ये जो अपनी अभी पॉलिसी है हम उस नीति पे कंटिन्यू करें।
मतलब फोकटे के चौधरी ना बने,
नहीं, हाँ, चौधरी बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे आठ मिलियन लोग वहाँ काम करते हैं। वैसे हम ज़रूर उनसे कह रहे हैं कि भाई देखिए, calm down, you know, discuss करके। वो हमने अमेरिका को भी कहा है कि ये जो आपका रवैया है Iran की तरफ, ये ठीक नहीं है। ठीक है, हम हम मानते हैं, हम हम भी दोस्त हैं, इसलिए ऐसी बात नहीं है कि हम आपको कुछ नहीं कहेंगे। हम कहेंगे और कह भी चुके हैं कि भाई ये ठीक नहीं है। देखिए आप उसका इम्पैक्ट सब पे पड़ रहा है, हमारे पे पड़ रहा है। अगर आप हमें दोस्त समझते हैं तो उसका इम्पैक्ट हमें तो नहीं पड़ना चाहिए ना।
सही बात है, हमारे बचाव
तो इस तरह की बात है। जैसे काटसा के सैंक्शन है, हम रशिया से लेंगे तो उन्होंने काटसा का जो लेजिस्लेशन किया कि उस पर सैंक्शंस होंगे, तो अभी बातचीत चल रही है उस पर। हमने तो कह दिया कि हम तो लेंगे, आप करिए सैंक्शंस दीजिए।
मतलब हमें सिर्फ अपने इंटरेस्ट में बात करनी चाहिए और बीच बचाव के चक्कर में बहुत ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। एक शिशिर जी, आपका प्रोग्राम मैं एक जगह और देखा था, इसमें बिजली के वाहन हम चला पाएँ, मतलब अगर हम बिजली खुद ही बना पाएँ, खुद ही चला पाएँ, तो क्यों ज़रूरत हमको जाने की कहीं भी। आपको क्या लगता है कि हमारी कितनी तैयारी है बिजली से तमाम वाहनों को चलाने की? हम हालांकि देखते हैं कि मंत्री जी कहते हैं 2030 तक सारे वाहन बिजली के हो जाएंगे। आपको क्या असेसमेंट है कि वाकई हम तैयार हैं बिजली से वाहन चलाने के लिए?
देखिए, इस साल दो बड़ी घटना हुई। जुलाई में जब वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि आप अगर ई व्हीकल के लिए लोन लेते हैं तो आपको थोड़ी सी रियायत कर में दी जाएगी, वो ढाई लाख रुपए की बनती है। दूसरा ये हुआ कि जीएसटी काउंसिल ने कहा कि जो ई व्हीकल है उस पर जीएसटी की जो दर है वो नॉर्मल गाड़ियों पे 28 प्लस सेस होता है, उस पर जो है वो घट करके कम हो जाएगी। ये बहुत अच्छी खबर थी कि हमारे लिए गाड़ियाँ सस्ती हो गई, तो सस्ती चीज़ कौन नहीं खरीदना चाहेगा। लेकिन सवाल है कि सस्ता तो ले लिया, लेकिन उसके बाद उसे चलाएंगे कैसे? आपके पास क्या वो इंफ्रास्ट्रक्चर है? क्या आपके पास वो चार्जिंग पॉइंट्स हैं? और उसके बावजूद जो आप अगर ढाई लाख रुपया लोन पे आप इंटरेस्ट पे जो टैक्स बेनिफिट दे रहे हैं, या आपने जीएसटी की दर कम कर दी है, आप नॉर्मल सिचुएशन में देखिए कि अगर मैं एक चार मीटर से छोटी गाड़ी लेता हूँ Petrol या डीजल की, तो लगभग चार साढ़े चार लाख रुपए की पड़ती है। अगर मैं ई व्हीकल लेता हूँ तो लगभग साढ़े आठ नौ लाख रुपए की पड़ती है। दूसरा हमारे सामने प्रॉब्लम है कि मैं उसको चार्ज कहाँ करूँगा। चलिए, आप दिल्ली जैसे शहर में रहते हैं, लुटियन जोन्स में रहते हैं, वहाँ पे चार पांच चार्जिंग पॉइंट्स मिल जाते हैं। जैसे आप जितनी मिनिस्ट्रीज़ में जाएंगे वहाँ पे आप देखेंगे कि पार्किंग में कुछ चार्जिंग पॉइंट्स बने हुए हैं, आप लगा दीजिए और दिन भर आप रहिए। दूसरा ये है कि कुछ जगहों पर पार्किंग में लग गई है। दिल्ली सरकार का मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते का एक फैसला आया है कि जितने भी एनडीएमसी और ये सब जो पार्किंग है उसमें उन्होंने अनिवार्य कर दिया है कि आपको चार्जिंग पॉइंट लगाने हैं। लेकिन जैसे ही आप शहर से बाहर निकलते हैं, जैसे वीकेंड ट्रैवलिंग के लिए आप जाते हैं, यहाँ से आप सोचे जयपुर जाना है, 200 किलोमीटर मेरे ख्याल से है।
रफली रफली
अब 200 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए क्या वो ई व्हीकल आपको सपोर्ट करेगी? केवल आप शहर के भीतर चलने की बात कर रहे हैं तो बात अलग है, एक पॉइंट से पॉइंट ए से पॉइंट बी जाने की बात करें तो बात अलग है, लेकिन वहाँ पे जब आप जाएंगे वीकेंड ट्रैवलिंग पे, थोड़ा सा लॉन्ग डिस्टेंस पे, वहाँ पे आपके पास नहीं है। तो मुझे लगता है कि हमारी सबसे बड़ी परेशानी यह है कि इंफ्रास्ट्रक्चर जो ई व्हीकल की होनी चाहिए वो अभी नहीं है।
ये कब तक होने का आपको इम्कान है?
देखिए, शुरुआत हो गई है।
पाँच साल, दस साल?
ये सवाल यही है कि पहले अंडा या पहले मुर्गी, कि पहले हमें चार्जिंग पॉइंट लगाना चाहिए था या पहले हमें ई व्हीकल बनाना चाहिए था। तो अभी मुझे लगता है तो ये दोनों साथ साथ होना चाहिए तो, और मुझे लगता है इसकी तैयारी पहले होनी चाहिए, क्योंकि फोसिल फ्यूल का फ्यूचर नहीं है, ये दुनिया जानती है। और हम उस चीज़ में अभी भी यही सोच में लगे हुए हैं कि Petrol पे हम सस्ता करें कि डीजल पे सस्ता करें, कि Petrol महंगा होगा तो हमारी गाड़ियों का क्या होगा। हमारे दिमाग में भी ई व्हीकल वो ऑप्शन नहीं बन पा रहा है। क्या वो पहले नंबर पे आ पाएगा? क्योंकि हम सबसे पहले यही सोचते हैं, जैसा मैंने आपसे कहा कि मैं चार्जिंग कहाँ करूँगा। अब हम मान लीजिए तीसरी माले पे हम रहते हो तो ऊपर से एक तार लटका देंगे और रात भर वो गाड़ियाँ चार्ज होंगी, ये संभव नहीं है।
टेक्निकली मतलब उसमें बुनियादी ढांचे की बहुत समस्याएं हैं।
बिल्कुल।
सर इसमें एक डेटा मेरे पास है कि भारत अपने कच्चे तेल की ज़रूरतों का करीब दो तिहाई पश्चिम देश एशिया के देशों से खरीदता है, जहां लगातार तनाव बना हुआ और बढ़ रहा है। तो इस रीजन से बाहर हम कुछ विकल्प नहीं तलाश सकते कि साहब मिनिमाइज करें सप्लाई, इसके अलावा ज्योग्राफी में कहीं और रास्ते निकलते हैं कच्चा तेल वहाँ से लेके आ जाएं हम।
देखिए, डाइवर्सिफाई हम हमेशा करते रहे हैं, नाइजीरिया से भी लेते हैं, इधर से ईस्ट से भी लेते हैं, जो भी तेल के इंडोनेशिया या जो बनाते हैं। अब रशिया में हमने इन्वेस्टमेंट्स किए हैं, ये जो अभी पीएम मोदी उधर गए थे व्लादिवोस्टॉक समिट में, अभी वहाँ पे भी हमने अभी हाउडी मोदी जो अभी ह्यूस्टन में हुआ, वहाँ पे भी एक एग्रीमेंट हुआ, तो कि वहाँ पर
टेक्सास में हमने किया है
उसमें टू थर्ड तो भी वहीं से आ रहा है, टू थर्ड तो भी वहीं से आ रहा है।
हमने इन्वेस्टमेंट किया। वो टाइम लगेगा। सप्लाई लाइंस जो है, एक हमें प्रॉब्लम हो गया है कि वेनेजुएला का प्रॉब्लम हो गया, वहाँ पे जो सैंक्शंस लग गए तो वहाँ से तेल की खपत जो है वो कम हो गई है। तो इसलिए हमें डाइवर्सिफाई तो करना पड़ेगा। डाइवर्सिफाई एक ट्रैक है और दूसरा ट्रैक है you know moving away from fossil fuels. ये जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करी, देखिए electric vehicles, the world is moving towards electric vehicles, इसमें कोई शक नहीं है और हमको भी उसमें मूव करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा। अब रही बात इंफ्रास्ट्रक्चर की कि भाई मेरा you know charging point कहाँ है, क्या मैं क्या मैं ऐसे भी सोच सकता हूँ कि अर्बन एरियाज़ में, जैसे दिल्ली है और हाईली अर्बनाइज्ड, बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, यहाँ पे हम कॉन्सेंट्रेट करें, फिर भी हमें फ़ायदा है, क्योंकि ठीक है जयपुर जाने के लिए हम बस में चले जाएंगे या ट्रेन में चले जाएंगे या कोई और सुविधा ले लेंगे, Petrol की गाड़ी में चले जाएंगे, रेंट करके चले जाएंगे। फिर भी मैं कहता हूँ कि अर्बन एरियाज़ में भी अगर हम कॉन्सेंट्रेट करें कि पहले इसका ढांचा बना लीजिए, मेरे ख्याल में फिर भी हमें फ़ायदा है, क्योंकि ये जो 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 हमारी जो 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 गैसेस वगैरह जो निकलती हैं, जो क्लाइमेट चेंज जो करती हैं, जो इफेक्ट करती हैं कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, तो वो हाईली अर्बनाइज्ड एरिया से ज़्यादा निकलती हैं। इसलिए मैं समझता हूँ कि अगर अर्बन एरियाज़ में भी कॉन्सेंट्रेट किया जाए और बाद में देखा जाए कि दिल्ली से जयपुर या दिल्ली से आगरा वाले में कैसे किया जाए, वो बाद में सोचा जा सकता है और वो भी होगा, उसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है।
मतलब पहले हम बड़े शहरों में फोकस कर लें जी,
Petrol स्टेशंस हैं, वहाँ पे चार्जर लग सकते हैं।
चार्जिंग पॉइंट बिल्कुल।
तो बड़े शहरों पर ध्यान पहले दिया जाए। शिशिर जी, सोलर एनर्जी अपने आप में बहुत बड़ी बात है, हम इंडियंस बहुत बात भी करते रहे हैं उसकी। सोलर एनर्जी से व्हीकल चलाने के ऑप्शन कितना फीजिबल है, कितना संभाव्यता है इसमें?
देखिए अभी उसमें बहुत ज़्यादा काम तो नहीं हुआ, जो थोड़े बहुत जो ट्रायल हुए हैं, और ख़ास तौर पे आप देखेंगे कि जो ई रिक्शा हैं वो कई जगहों पर शॉर्ट डिस्टेंसेस के लिए वो यूज़ करते हैं। जैसे मैंने देखा कि नोएडा में बड़े पैमाने पर वो यूज़ किए जा रहे हैं मेट्रो स्टेशन से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे पहुंचाने के लिए। लेकिन ये मैंने जैसे कहा ना कि सोलर आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है।
लेकिन अभी वो स्थिति नहीं है। वही मेरा मुद्दा वही है कि क्या हमारे लिए उसके लिए बुनियादी ढांचा है कि नहीं है। दूसरा, उसका कॉस्टिंग देखिए। हिंदुस्तान में गाड़ी खरीदने समय दो चीज़ आप देखते हो, कितना का पड़ेगा और कितना देती है। ये दो फैक्टर आपके दिमाग में होता है और ये दो फैक्टर का जवाब आप दे देंगे जिस दिन, चाहे वो सोलर हो या ई व्हीकल में, आप यकीन मानिए कि वो सक्सेसफुल हो जाएगा।
मतलब एक्सपेरिमेंट लेवल पे नहीं, कमर्शियल लेवल सड़क पे आपके दो सवाल कितने का है, हाँ हाँ कितना देती है, तो वो भी फिजिबिलिटी फ़िलहाल दिखाई नहीं पड़ती।
जेब जेब का मामला।
सर आपसे एक डिस्कशन शायद किसी यहीं किया था एक मसले पे, शेल Oil को लेके। यूएस का शेल Oil में एक दबदबा बढ़ रहा है, तो आपको लगता है कि शेल Oil ये परंपरागत Oil का एक पक्का विकल्प बन सकता है?
फिलहाल तो मुझे लगता नहीं है, क्योंकि शेल Oil और गैस दोनों है एक विकल्प, पर उनकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है अभी भी हाई है। अब पता नहीं कितना है, पहले एक बार हम मैंने पढ़ा था कि वो 80 डॉलर पर बैरल अगर जब नॉर्मल तेल होता है तब वो कॉम्पिटिटिव बनता है, 80 या 70 या जो भी है। शायद वो कम हो रहा है, ज़रूर होगा क्योंकि न्यू टेक्नोलॉजीज आ जाएंगी और प्लेयर्स आ जाएंगे, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा और डिमांड तो है ही है। तो मुझे लगता है शेल Oil जो है, और सब शेल Oil की जो प्रोडक्शन है वो हर एक देश नहीं कर पाता है, क्योंकि उसकी जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वो डिफरेंट है और उसकी डिफ़िकल्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं और उतना आपको एरिया मिलना चाहिए, खाली एरिया। तो एक बड़ा देश जैसे यूएसए है जहाँ वो हो सकता है, जगह बहुत चाहिए आपको, क्योंकि वो जो शेल को आपको तोड़ना पड़ेगा या जो भी करना पड़ेगा, तो ज्योग्राफिकल एरिया आपको बहुत ज़्यादा चाहिए।
जगह बहुत है,
ऐसा नहीं कि आप एक होल ड्रिल करके आप अंदर चले जाएं, जैसे तेल को निकालने के लिए किया जाता है। चाइना में हो सकता है, but China is also highly populated, Russia में हो सकता है। तो मुझे लगता नहीं कि शेल Oil जो है एक कंप्लीट ऑल्टरनेटिव कभी दे सकेगा।
कंसेप्ट है। सर इसमें एक चीज़ और कि यूएस से, शिशिर ने बताया कि यूएस से हमारा तेल का इंपोर्ट बढ़ गया है और उसमें शेल Oil बढ़ा है, तो क्या जो हम डाइवर्सिफाई कर रहे हैं अपनी एनर्जी नीड्स में, उसमें यूएस का रोल, महत्वपूर्ण रोल दिखाई पड़ता है आपको?
बढ़ गया अब बिल्कुल दिखाई पड़ेगा। हम हमको क्या चाहिए, अफोर्डेबल एनर्जी, जिसको हम कहते हैं अफोर्डेबल एनर्जी, तो वो जहाँ से भी मिले हम लेंगे, क्योंकि वो हमारे लिए ज़रूरी है। अगर और उसकी जो कोलैटरल बेनिफिट है कि यूएस भी चाहता है कि हम उनसे लें, क्योंकि उनका हम एक दो तीन चार बिलियन का ले लें तो हमारा जो एडवर्स बैलेंस है वो भी कम होता है, तो ट्रम्प साहब बड़े खुश होते हैं। अब ह्यूस्टन एक बहुत बड़ा गढ़ है Oil इंडस्ट्री का, इसीलिए ह्यूस्टन में ये किया भी गया और वहाँ पे वो आए भी, क्योंकि एक वजह वो वहाँ आए क्योंकि जो Oil लॉबी है वो बहुत स्ट्रांग है अमेरिका में। तो मेरे ख्याल ट्रंप साहब इसीलिए भी आए और खैर वोट वोट का चक्कर तो था ही।
और एक लाइन में जोड़ना चाहूँगा, जो आपने ऑल्टरनेटिव मार्केट की बात की, मैं एक आंकड़े देख रहा था 2018-19 का। अगर आप देखें तो Iran से 23.9 एमएमटी का जो है वो वहाँ से हमने तेल मंगवाया था, ये 2018-19 पिछले साल की।
किस सन की बता रहे हैं आप मुझे? जी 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 जी
नाइजीरिया से हमने 16.8 जो लगभग बराबर पे पहुंच रहा है।
जी जी,
तो अफ्रीकन देश जो हैं आपके लिए एक बेहतर विकल्प हो सकते हैं।
नया विकल्प साबित हो सकते हैं।
अमेरिका के साथ वही एक समस्या जो हमारी आती है, थोड़ी सी कॉस्ट हाई होती है।
डिस्टेंस
अफ्रीकन देश में आपका कॉस्ट थोड़ा सा कम होता है और वहाँ पर परिस्थितियाँ भी आपकी काफ़ी अनुकूल है। आप वहाँ पर चाहें तो Oil इक्विटी लेकर के, जैसे आपने रशिया में किया है, उसी तरीके से अफ्रीका में भी अगर Oil इक्विटी लेकर के काम किया जाए तो शायद, हाँ वो काफ़ी काम हो रहा है, मोजाम्बिक में काम हुआ है।
कर रहे हैं शायद मोजाम्बिक वगैरह में हाँ।
तो इस तरह के Oil इक्विटी का अगर कंसेप्ट वहाँ बड़े पैमाने पे हो तो आपकी इस समस्या से जो खाड़ी के देशों में परेशानी या तनाव होता है, हम उसका कोई विकल्प हम देख पाएँ तो शायद अफ्रीका एक हो सकता है।
मतलब मिडिल ईस्ट से निकलें तो वेनेजुएला, रूस तो हम एक्सप्लोर कर रहे हैं, द
देखिए, पूरी तरह से हम निकल नहीं सकते हैं, खाड़ी के देश को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं।
नहीं कर सकते वो वो बहुत बड़े प्लेयर हैं।
आपको यूएई, सऊदी अरब, इराक आपको चाहिए ही चाहिए, लेकिन इन तीन के बाद कौन?
इनके अलावा इनके अलावा सर एक बड़ा सवाल ये कि चीन के पास तीन महीने के लिए ज़रूरी तेल रिजर्व के तौर पे होता है।
ये आपके लिए अफ्रीका है।
हम सारा मिला लें रिफाइनरीज के पास और सरकार के और संगठन के पास तो भी तीन महीने के आसपास मुश्किल से पहुंचते हैं। तो हमारे रिजर्व और बेहतर कैसे हो सकते हैं?
देखिए, ये बड़ा कैपिटल इंटेंसिव काम होता है, पर्टिकुलरली जो हमारे साउथ इंडिया में जो हमने जो वो रॉक्स के अंदर जो गुफे वगैरह हैं जिसमें हमने क्रूड ऑयल वगैरह स्टोर किया हुआ है, ये जो कंपनी है जो स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व्स, अब उसका विस्तार करना वो टाइम लगता है उसमें। और ये कंपनी शायद पता नहीं तीन चार साल ही हुए होंगे, इससे पहले हुई नहीं थी।
हाँ सर, ज़्यादा पुरानी नहीं।
तो ये काम अभी शुरू हुआ है, मतलब तीन चार साल पे, तो मुझे उसमें टाइम लगेगा।
पैसा और टाइम दोनों लगेगा,
और रिफाइनरीज जो रखती हैं वो तो खैर रिफाइंड चीज़ें रखती हैं, ये है क्रूड, तो दो अलग अलग चीज़ें हैं। ये ये जो गुफे में जो हम डाल के रख दें, जो नेचुरल गुफे कैवर्न्स वगैरह है अंडरग्राउंड, तो गुड, ये जो स्टोरेज कैपेसिटीज़ है, तो उसकी पहले एक्सप्लोरेशन होती है, फिर उसकी फिजिबिलिटी देखी जाती है, तब जाके वहाँ क्रूड पंप करके वहाँ रखा जाता है। तो मुझे ये विस्तार करना पड़ेगा ज़रूर, और हमको पता नहीं अभी कितने हैं हमारे पास कैपेसिटी, पर इसकी विस्तार करने की ज़रूरत है।
समय और पूंजी दोनों चाहिए इसके लिए। तो फिलहाल हमारे एक्सपर्ट से बातचीत करके साफ ये हुआ कि दरअसल तेल की उपलब्धता समस्या नहीं है, लेकिन उसके भाव समस्या हैं। तेल आपको मिल जाएगा लेकिन उसके महंगे भाव चुकाने पड़ेंगे, और महंगे भाव चुकाने का मतलब भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए तमाम और तरह की समस्याएं, महंगाई दर बढ़ जाएगी। महंगाई दर बढ़ने के बाद रिजर्व बैंक की तरफ से ब्याज दरों में कमी आने का सिलसिला वो थम जाएगा। तो कुल मिला के बहुत सारी समस्याएं हैं। फिलहाल यहाँ लेते हैं एक विराम। नमस्कार।